हेलो एब्रीबन स्वागत है आपका अपनी योट्यूब चैनल नाइन एंड फाइन में कैसे हैं आप उमीद है आप सब बहुत अच्छे होंगे फ्रंट्स आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे की प्रेग्नेंसी में अपने बच्चे का वजन गव में कैसे बढ़ा है जिससे की आपकी नॉर्मल डिलिवरी में कोई कॉम्प्लिकेशन्स ना आए तो इस वीडियो में हम ऐसे 5 सूपर फूट्स के बारे में बात करेंगे जो की बच्चे का वजन तेजी से बढ़ाते है क्योंकि देखिए अगर प्रेग्नेंसी में बच्चे का वजन बहुत कम होता है तो भी नॉर्मल डिलिवरी में कॉम्प्लिकेशन्स आती है और अगर जादा होता है तो भी कॉम्प्लिकेशन्स आती है तो हमें अपने बच्चे का वजन ऐसा रखना है जिसमें हमारी normal delivery में कोई complication ना आए तो उसके लिए जो बच्चे का वजन सही होता है वो धाई से साड़े तीन किलो तक का होता है तो जब हमारे बच्चे का वजन बहुत कम होता है तो हमें डॉक्टर ऐसा suggest करते हैं consult करते हैं कि आप अपनी healthy diet लेजिए अच्छा खान पीन रखिए जिससे कि आपके बेबी का वजन तेजी से बढ़े इस वीडियो में हम वही superfoods के बारे में बात करेंगे जो कि बच्चे का वजन तेजी से बढ़ाएंगे तो वीडियो काफी important होने वाला है for every pregnant woman वीडियो को बिना skip करें लास तक देखना और जो मेरी चैनल पर first viewer है वो मेरी चैनल को with the bell icon subscribe कर ले जिससे कि मेरी वीडियो के सभी notifications time to time मिलते रहे so without getting ready let's get started देखिए जब एक लेडी pregnant होती है तो family के सभी members उसका ध्यान रखते है especially खाने पीने का बहुत जादा ध्यान रखते है जो वो कहती है एकदम instant लाके देते है और वो खुद भी बहुत जादा ध्यान रखती है क्योंकि जैसा वो खाएगी वैसे ही उसका baby का health होगा अगर आप अच्छा खाएंगे तो आपका बच्चा स्वस्त होगा सुन्दर होगा और अगर आप healthy diet नहीं लेंगे तो कहीं न कहीं बच्चे के मानसिक और सारे रिक्विकास में रुकावट बनेगी तो हमें अगर अपना बच्चा स्वस्त चाहिए तो हमें अपना healthy food रखना होगा हाला कि pregnancy में टेस्ट के according भी मन करता है कि हम कुछ चटपटा खाए, कुछ fast food खाए लेकिन वो आप टेस्ट के दोर पर खाएए, अपनी डाइट में healthy food भी सामिल करिए तो देखिए हम बात करते हैं सबसे पहले उन super foods की जो की वजन तेजी से बढ़ाते हैं अगर आप चाते हैं कि आपके बच्चा का वजन तेजी से बढ़े तो आपको अपनी डाइट में सुबा और शाम दूद को सामिल जरूर करना है एक सोने से पहले आपको एक गिलास दूद जरूर लेना है और सुबा की टाइम आपको दूद जरूर लेना है क्योंकि दूद जो है वो बच्चे के कैल्शिम की कमी को पूरी करता है आपकी बोड़ी में भी कैल्शिम की कमी नहीं रहने देता और बच्चे की हड्यों को मजबूत रखता है जो कि बच्चे के सारे रिक विकास को पूरा करता है नमबर दो है पनीर, दही और अंडा पनीर, दही और अंडे में पूरा प्रोटीन में पाया जाता है तो ये बच्चे के विकास के लिए बहुत अच्छा होता है और अगर आप अपनी डाइट में अंडा, पनीर और दही को शामिल करते हैं, तो बच्ची का वजन बहुत तेजी से बढ़ता है, आप पनीर किसी भी वे में खाईए, चाहे आप सबजी के खाएं, चाहे आप शैलट के उसमें खाएं वे में, लेकिन आपको पनीर जरूर खान next लाइट आटा है, fruits अगर आप fruits खाते ऐंगे तो आप fruit बहुत सब्सक्राइबर बहुता है, और यूस पीते हैं उसमें इतना फाइबर नहीं लिए, बहुत नहीं होता है Should we use औame नहीं अठीक घ्रूर जाइटै हैं रिह सादूर है कीवी और बैनाना और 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 सेब देखी नारियर पानी भी ले सकते हैं यह जो वजन बढ़ाने के लिए केला कीवी और संत्रा बहुत अच्छा माना जाता है साथ में और और आपके प्लेसेंटा को भी हैल्दी रखता है क्योंकि प्लेसेंटा एक ऐसा ओर्गन है जिसके बेबी को सारा निउट्रेशन पहुंचता है तो अगर प्लेसेंटा हैल्दी रहेगा तो कही न कहीं बेबी को सारे निउट्रेशन पहुंचेंगे और बेबी भी हैल्दी रहेगा तो आप अपनी राइट में केला, संत्रा, कीवी और सेब को जरूर शामिल करें क्योंकि यह बिगाओ कर और सुबा खाएं लेकिन अगर आपका नाइंत मन्त है तो आप ऐसे भी बिना भिगाए भी खा सकते हैं जो कि आपकी डाइट में healthy डाइट होंगे और साथ में आपके बच्चे का बजन भी तेजी से बढ़ाएंगे नेक्स आता है डाल आप अपने डाइट में डाल को जरूर शामिल करें क्योंकि डाल में बहुत जादा प्रोटीन होता है डेली सुबा या शाम में से डाल आपको जरूर लेनी है चाहे आप डाल को बहुत ही liquid फॉर्म में ले या फिर एक सबजी के फॉर्म में ले रोटी के सा लेकिन आपको डाल अपनी डायट में जरूर सामिल करनी है, दलिया और सोयबीन, दलिया और सोयबीन में भी बहुत प्रोटिन एंट विटमिन्स होते हैं, जो कि भरपूर विटमिन्स से भरी हुई हैं, तो इससे आप अपनी डायट में दलिया और सोयबीन भी जरूर सामिल कर बाकी अभी सर्दियों में बहुत अच्छी सब्जियां आ रही हैं मूली आ रही हैं गाजर चुकंदर ये भी आपके बच्चे की हैल्थ के लिए बहुत अच्छी हैं आप दलिया लीजिए दाल लीजिए और जो हरे पतेदार सब्जियां है पालक मेथी और जो साग आता है आ क्योंकि आपके बच्चों की health के लिए बहुत अच्छी होती है क्योंकि देखिए जैसा आप खाते हैं वैसा ही आपका बच्चा healthy होगा अगर आप poor diet लेंगे unhealthy diet लेंगे fast food पर जादा जाएंगे तो कहीं नगई बच्चे के सारी रिक और मानसिक विकास पर फक पड़ेगा और कोई मा ऐसा नहीं चाती कि उसके बच्चे के सारी रिक और मानसिक विकास में रुकावट हो तो अपनी body को healthy रखिए और साथ में एक जरूरी बात है कि पानी पानी भी आपकी body को बहुत जरूरी होता है बच्चे की health के लिए जरूरी होता है क्योंकि जिस amniotic flood में बच्चा पीए साथ में नारियल पानी पीए जूस पीए और दूज जरूर ले दही भी ले और दही आप जैसे ठंडी है तो कहीं न कहीं हमारा immunity इस टाइम वैसे ही strong नहीं रहता है तो जैसे ही गर्मियों का सीजन आ जाता है मार्ज से फैपके लास से आप दही भी अपने डाइट मे जरूर सामिल करें तो आपको जो पानी है वो 8-10 गलास डेली जरूर पीना है नेक्स आता है रेस्ट करना अगर आप रेस्ट नहीं लेते हैं आप healthy right रखते हैं तो भी कहीं न कहीं आपके बच्ची के सारी रिक्विकास में रुकावट आती है और बच्ची का वजनतेजी से नहीं बढ़ता है तो आपको रेस्ट भी प्रॉपर लेना है रात में साथ से आठ गंटे की नीज जरूर ले और दिन में भी आपको डेर से दो गंटे की नीज जरूर लेनी है जो कि आपके बच्ची के लिए healthy रहेगा और आपकी pregnancy भी healthy रहेगी तो फ्रंस वीडियो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे मिलते हैं नेक्स वीडियो के साथ तब तक के लिए टेक केर वाबाई थैंक्स फॉर वाचिंग